नमस्कार दोस्तों, gour study यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो इस वीडियो में हम 21 सितंबर 2023 के मध्यप्रदेश करेंट अफेयर के बारे में डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो का अगर आप PDF Download करना चाहते हैं तो उसके लिए आप ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, उसमें आपको डेली PDF मिल जाया करेगी। और इस टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है ये नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चलिए अब हम हमारी जो पिछली वीडियो थी जिसमें एक प्रश्न पूछा था आपसे, उसका उत्तर जान लेते हैं कि धमोनी का उर्स मध्य प्रदेश के किस जिले में आयोजित किया जाता है। तो ये धमोनी का जो उर्स है ये सागर जिले में आयोजित किया जाता है। इसके अलावा जो इज्तिमा मेला है ये मध्य प्रदेश के भोपाल में आयोजित किया जाता है और मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा सिंहस्थ का मेला उज्जैन में आयोजित किया जाता है और ये बारह वर्ष में एक बार आयोजित होता है। और मध्य प्रदेश का जो नर्मदापुरम जिला है, यानी कि इसका जो पुराना नाम था होशंगाबाद, इसमें सबसे कम मेले आयोजित किए जाते हैं और सबसे अधिक मेले, सबसे ज़्यादा मेले उज्जैन में आयोजित होते हैं। कहाँ पर? उज्जैन में। चलिए आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ the day भी है आप सभी के लिए कि मध्य प्रदेश का वह कौन सा विश्वविद्यालय है जिसे यूनेस्को द्वारा मेगा यूनिवर्सिटी का दर्जा प्राप्त हो चुका है। तो हमारे ऑप्शन है राजा भोज मुक्त विश्वविद्यालय, देवी अहिल्या विश्वविद्यालय, डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय या माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय। इसका उत्तर देने की कोशिश आप जरूर करें कमेंट में, इसका सही उत्तर आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि अगर आप मध्यप्रदेश करेंट अफेयर्स की PDF खरीदना चाहते हैं तो आप जनवरी 2023 से जून 2023 तक की कंप्लीट PDF मात्र उनतीस रुपये में ले सकते हैं। इसी तरह आप जुलाई महीने की मध्यप्रदेश करेंट अफेयर पीडीएफ दस रुपये में ले सकते हैं और अगस्त महीने की जो करेंट अफेयर पीडीएफ है ये भी मात्र दस रुपये में ले सकते हैं। और अगर आप पूरी ही कंप्लीट PDF जनवरी से लेकर अगस्त तक की खरीदना चाहते हैं तो ये आप हमारे WhatsApp नंबर पर संपर्क करके मात्र पैंतीस रुपये में ले सकते हैं। ये सिर्फ आपको WhatsApp पर संपर्क करके ही मिल पाएगी। बाकी इन सभी PDF को खरीदने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है, आप वहां से भी इन्हें खरीद सकते हैं और WhatsApp पर संपर्क करके भी आप ये PDF खरीद सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का मध्यप्रदेश करेंट अफेयर। पहला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में कहां पर एक सौ आठ फीट ऊंची स्टेचू ऑफ वननेस का अनावरण किया गया है? तो ये किया गया है ओमकारेश्वर में। जबकि सलकनपुर में, सलकनपुर में देवी लोक का निर्माण किया जा रहा है। ये ओरछा में यहाँ पर राम राजा लोक का निर्माण हो रहा है, राम राजा लोक का। और चित्रकूट में यहाँ पर वनवासी राम के लोक का निर्माण होगा, वनवासी राम का लोक।
आप देख सकते हैं ये 108 फीट ऊंची भव्य और दिव्य जो आदि शंकराचार्य जी की मूर्ति है, इसका एकात्मता की मूर्ति भी नाम दिया गया है। इसका अनावरण और अद्वैत लोक का शिलान्यास 21 सितंबर को मानधाता पर्वत ओमकारेश्वर में किया गया है। और ये पहले, इससे पहले ये जो मूर्ति का अनावरण है ये 18 सितंबर को किया जाना था, जो कि मैंने आपको बताया भी था कि 18 सितंबर को किया जाएगा, लेकिन फिर इसे बढ़ाकर 21 सितंबर कर दिया गया, यानी कि आज इसका शिलान्यास किया गया। तो 21 सितंबर 2023 को मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में जो ओमकारेश्वर है, यहाँ पर जो मानधाता पर्वत है, यहाँ पर 108 फीट ऊंची अष्ट धातु से निर्मित आचार्य शंकर जी की मूर्ति, जिसे स्टेचू ऑफ वननेस नाम दिया गया है, इसका जो अनावरण है ये मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने किया है। और स्टेचू ऑफ वननेस को एकात्मता एकात्मता की मूर्ति के नाम से भी जाना जाएगा, यानी कि इसे एकात्मता की मूर्ति भी नाम दिया गया। इसी के साथ श्री शिवराज सिंह चौहान ने ओमकारेश्वर में अद्वैत लोक का शिलान्यास भी किया है, यानी कि जो ये मूर्ति है इसका तो अनावरण कर दिया गया है, यानी कि लिए ये ये अब बन के तैयार हो चुकी है, जबकि जो अद्वैत लोक है इसका शिलान्यास किया गया है, यानी कि अब इसका काम प्रारंभ होगा। और ओमकारेश्वर में आचार्य शंकर अंतर्राष्ट्रीय अद्वैत वेदांत संस्थान की स्थापना भी की जाएगी। और ओमकारेश्वर में जो ओमकार पर्वत, इसे मानधाता पर्वत भी कहते हैं और ओमकार पर्वत भी कहते हैं, यहाँ पर 28 एकड़ क्षेत्र में 2400 करोड़ रुपए की लागत से अद्वैत लोक का निर्माण किया जा रहा है। और लगभग 2400 करोड़ रुपए के बजट से बनने वाले इस अद्वैत लोक का जो बाकी का कार्य है ये 2024 तक, दिसंबर 2024 तक पूरा कर लिया जाएगा। सिर्फ अभी यहाँ पर मूर्ति का ही अनावरण किया गया है, बाकी का जो कार्य है जैसे कि श्री हनुमान सॉरी हनुमान लोक ने उज्जैन में जो श्री महाकाल लोक है उसकी तर्ज पर यहाँ पर अद्वैत लोक बनाया जा रहा है। वो जो आदि शंकराचार्य की जो ये बाल प्रतिमा स्थापित की गई है ये मध्य प्रदेश ही नहीं बल्कि पूरे मध्य भारत की सबसे ऊंची प्रतिमा है और इसकी जो ऊंचाई है ये है 108 फीट। वो जो ये प्रतिमा बनाई गई है इसके लिए मध्य प्रदेश की तेईस हजार पंचायतों के गांव से धातु जुटाई गई है, यानी कि प्रत्येक गांव की पंचायत से लोहा, तांबा, टिन जो भी मिला वहां से इन्हें जुटाया गया है। इन सभी को मिलाकर यह मूर्ति बनाई गई है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस विभाग ने जो आया वो वापस आया ये एमपी की माया थीम पर टीवी सीरियल लॉन्च किया गया है? और यार नाम भी क्या दिया है, ये है जो आया वो वापस आया ये एमपी की माया, इस थीम पर टीवी सीरियल किस विभाग ने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है मध्य प्रदेश के पर्यटन विभाग के द्वारा। आप देख सकते हैं जो कल्चरल डिपार्टमेंट है इसका ट्वीट भी है कि जो आया वो वापस आया ये एमपी की माया, एमपी टूरिज्म ने लॉन्च किया है नया टीवीसी यानी कि टीवी सीरियल, और इसे एमपी टूरिज्म के जो यूट्यूब चैनल है और सोशल मीडिया हैंडल्स इन पर देखा जा सकेगा।
तो मध्य प्रदेश का जो पर्यटन विभाग है, जिसने प्रदेश के पर्यटन स्थलों को प्रचारित करने और देश विदेश के पर्यटकों को मध्य प्रदेश के प्रति आकर्षित करने के लिए एक नया टीवी सीरियल लॉन्च कर दिया है। तो इसका नाम मैं आपको दो बार बता दिया, जैसे कि जो आया वो वापस आया, ये एमपी की माया, ये टीवी सीरियल का नाम है और इसे मध्य प्रदेश पर्यटन विभाग ने लॉन्च किया है। और इस टीवी सीरियल को बहुत ही रचनात्मक तरीके से दर्शाया गया है और सुमधुर संगीत से सजाया गया। वो जो है टीवी सीरियल है, ये एमपी टूरिज्म के जो भी यूट्यूब चैनल हैं और जितने भी सोशल मीडिया हैंडल हैं, इन पर इन्हें देखा जा सकेगा। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में राइडर्स इन द वाइल्ड का शुभारंभ कहाँ से किया गया है? तो इसका शुभारंभ किया गया है भोपाल से। आप देख सकते हैं कल्चरल डिपार्टमेंट का ट्वीट भी है कि राइडर्स इन वाइल्ड में 25 सुपर बाइकर्स करेंगे साहसिक गतिविधियों को प्रमोट, और इन्हें हरी झंडी दिखाकर जो श्री सचिव हैं श्री शिवशेखर शुक्ला पर्यटन सचिव हैं, इन्होंने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। तो 20 सितंबर 2023 को पर्यटन गतिविधियों सॉरी पर्यटन सचिव श्री शिवशेखर शुक्ला ने प्रदेश में जो साहसिक पर्यटन गतिविधियां हैं इनके लिए राइडर्स इन द वाइल्ड के जो द्वितीय एडिशन है इसका शुभारंभ भोपाल में जो सैर सपाटा है यानी कि जो वीआईपी रोड है यहाँ से इसका शुभारंभ किया गया। और राइडर्स इन द वाइल्ड का ये द्वितीय जो एडिशन है 20 सितंबर से शुरू हुआ है, वो 27 सितंबर 2023 को खत्म होगा। जो 25 बाइकर्स हैं ये भोपाल से Pachmarhi, Satdhara, Tamiya, Patalkot, Pench national park, Kanha national park, Bandhavgarh national park, Bhedaghat, Bhimbetka का भ्रमण करते हुए भोपाल लौटने तक 1400 किलोमीटर की यात्रा करेंगे। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस शहर से मुख्यमंत्री कृषक मित्र योजना में हितग्राहियों के फॉर्म भरने के कार्य का शुभारंभ कहाँ से किया गया है? तो ये किया गया है भोपाल से। देख सकते हैं कि मुख्यमंत्री कृषक मित्र योजना में हितग्राहियों के फॉर्म भरने की जो शुरुआत है ये भोपाल के कुशाभाऊ ठाकरे सभागार से की गई है 20 सितंबर 2023 को। और इसी कार्यक्रम में इस योजना में मध्य प्रदेश के हरदा जिले की रहने वाली हैं श्रीमती नमिता जी। इनका ऑनलाइन फॉर्म भरकर इस योजना को शुभारंभ मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने किया है। और अभी हाल ही में ही 17 सितंबर को 17 सितंबर 2023 को भोपाल से ही मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना का शुभारंभ भी श्री शिवराज सिंह चौहान ने किया है। अगला प्रश्न है, भोपाल में आयोजित विज्ञान मेले में रविन्द्रनाथ टैगोर विश्वविद्यालय को शैक्षणिक शैक्षणिक संस्थानों में कौन सा पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है प्रथम पुरस्कार। आप देख सकते हैं भोपाल विज्ञान मेले में जो आर एन टी यू है यानी कि रविन्द्रनाथ टैगोर विश्वविद्यालय, इसे शैक्षणिक संस्थानों में प्रथम पुरस्कार प्राप्त हुआ है दसवें विज्ञान मेले में।
तो भोपाल में ही स्थित है रविन्द्रनाथ टैगोर विश्वविद्यालय और इसे अभी जो हाल ही में भोपाल में ही 10वां विज्ञान मेला आयोजित किया गया था, इसमें शैक्षणिक संस्थानों की सूची में प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और 10वां विज्ञान मेला कब से कब तक आयोजित हुआ? तो ये 15 सितंबर से लेकर 18 सितंबर तक आयोजित किया गया भोपाल के दशहरा मैदान में। और इसी में जो एमपी ट्रांसको है, इसके विविध जानकारी से भरपूर स्टॉल को सरकारी क्षेत्र के स्टॉल की श्रेणी में द्वितीय पुरस्कार प्राप्त हुआ है। तो शैक्षणिक संस्थानों की सूची में जो प्रथम पुरस्कार वह रविन्द्रनाथ टैगोर विश्वविद्यालय को दिया गया। अब हम 20 सितंबर 2023 के मध्यप्रदेश करेंट अफेयर का रिवीजन करेंगे। पहला प्रश्न है, राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा जारी प्रारंभिक शिक्षा हॉस्टलों की रैंकिंग में मध्य प्रदेश का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? तो इसमें प्रथम स्थान पर है सीहोर जिला, ये पहले स्थान पर है, रायसेन दूसरे स्थान पर, देवास तीसरे स्थान पर और डिंडोरी चौथे स्थान पर है। ये इंदौर है, ये, ये इंदौर शहर नौवें स्थान पर है और भोपाल जो है, भोपाल आया है इसमें बारहवें स्थान पर। मध्य प्रदेश शासन उच्च शिक्षा विभाग की अंतर महाविद्यालयीन जिला स्तरीय बैडमिंटन प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? ये किया जा रहा है भोपाल में। दसवें विज्ञान मेले में एमपी ट्रांसको के स्टॉल को कौन सा पुरस्कार मिला है? ये मैंने अभी आपको बताया, ये मिला है द्वितीय पुरस्कार। देश में कुल 23 सैनिक स्कूल की स्थापना होगी, इनमें से मध्य प्रदेश में कितने सैनिक स्कूल बनेंगे? तो मध्य प्रदेश में बनेंगे 3 सैनिक स्कूल। और एमपी का जो फर्स्ट सैनिक स्कूल है ये कहाँ है? ये रीवा में स्थित है। अगला प्रश्न है, हाल ही में मध्य प्रदेश के किस नेशनल पार्क में दूसरा तितली सर्वेक्षण किया गया है? तो ये किया गया है कान्हा नेशनल पार्क में। तो दोस्तों ये था हमारा 21 सितंबर 2023 का मध्यप्रदेश करेंट अफेयर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें। और दोस्तों अब हम जो भी हम मध्यप्रदेश करेंट अफेयर यहाँ पर डिस्कस करते हैं उसकी कुछ टेलीग्राम ग्रुप में भी डाली जाती है, तो आप उन्हें वहाँ पे अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।